Two consistent compounder stocks, इनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। सो परंपरा कायम रखते हैं, पहले नाम बता देते हैं। बैंकिंग स्टॉक्स है ये HDFC bank and Kotak bank. So ये जो वीडियो रहेगा उसमें इन दोनों बैंक्स पे छोटा सा डिस्कशन तो मैं करूंगा ही करूंगा, बट लास्ट में वैल्यू, uh, मतलब वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करेंगे तो उस पे भी वैल्यूएशन के चार्ट्स देखेंगे, पी रेशियो के चार्ट्स पे uh, कुछ डिस्कशन मैं आप लोगों के साथ करना चाहूंगा, एक स्क्रीन भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। सो uh, उससे पहले I think आज लास्ट डे हमारे सेल का, uh, जो डिस्काउंट कूपन कोड हमने निकाला था, thank you, क्योंकि हमने पांच लाख सब्सक्राइबर्स अचीव किए थे यज्ञ इन्वेस्टमेंट एकेडमी पे, and that's why we are giving you flat forty percent discounts on our research products. अभी तक हमने इतना डिस्काउंट कभी नहीं दिया था, तो please visit investyadnya dot in and thank you, ये Promo Code यूज करके चालीस परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल सकता है। कॉम्बो ऑफर्स के लिए जाओगे, तीन साल के सब्सक्रिप्शंस लोगे तो सिक्सटी परसेंट तक भी डिस्काउंट आपको वहां पे मिल सकता है। सो आइए मार्केटिंग खत्म करते हैं और डिस्कशन शुरू करते हैं स्टॉक्स के बारे में। सो बैंक्स, बैंक्स में अगर हम बात करेंगे तो I think you people know that I am more interested in private sector banks rather than public sector banks. और प्राइवेट सेक्टर बैंक्स का जो अभी का मार्केट शेयर है वो अराउंड थर्टी फाइव परसेंट का है और आने वाले पांच से दस सालों में ये एग्जैक्टली उल्टा हो सकता है, sixty five percent private sector banks हो सकते हैं and thirty five percent PSU banks हो सकते हैं। तो यहाँ पे आ, ये जो सिनारियो अभी डेवलप हुआ है, जहां कोविड की वजह से फर्स्ट वेव का जो इम्पैक्ट था वहां पे मोरेटोरियम दिए गए थे, फिर अभी सेकंड वेव आई, उसके बाद सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक बहुत सारे प्रॉब्लम्स बैंकिंग सेक्टर यहाँ पे फेस कर सकता है, ऐसा लग रहा है। तो उसमें कौन से प्लेयर्स सबसे अच्छे या फिर रिस्क एवर्स लगते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि उसमें एचडीएफसी बैंक और कोटक बैंक का नाम फर्स्ट एक दो नंबर पे आना चाहिए। एक अच्छा खासा रिस्क एवर्सनेस हमें नजर आता है looking at their capital adequacy ratios also, so they are also prepared for the worst. भले ही compare to other banks their worst will be much better compare to other banks, but let's see. And एक चीज हमें याद रखनी होगी, ये जो फोकस है इन बैंक्स का, ये दोनों बैंक्स का, ये रिटेल बैंकिंग पे फोकस है। दो लोन्स पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करेंगे तो एचडीएफसी ने थोड़ा सा स्टैंड चेंज करना शुरू किया है and they are going little aggressive on corporate loans, but I still feel looking at the other banks, PSU banks, वो तो रिस्ट्रक्चरिंग में ही बिजी है कि कौन मुझे बाय करेगा, कौन से बैंक में मैं जाके शिफ्ट हो जाऊंगा, तो वहां पे बिजनेस ग्रोथ का फोकस मुझे काफी ज्यादा कम नजर आता है एंड that's why ये अपॉर्चुनिटी एचडीएफसी बैंक यहाँ पे लेता हुआ नजर आ रहा है। बाकी बैंकिंग, रिटेल बैंकिंग में it's not only about we are focusing on their assets, assets मतलब their loans, we will have to focus on their liabilities also. So वहां पे स्ट्रॉन्ग लायबिलिटी फ्रेंचाइज जो है वो दोनों बैंक से, HDFC bank and Kotak Mahindra bank, उनके कासा डिपॉजिट्स बोलिए या फिर फिक्स्ड डिपॉजिट्स बोलिए जो रिटेल पब्लिक से आ रहा है, and they are not dependent on corporates और wholesale deposits, so that's a positive sign. So रिस्क एवर्सनेस में देखेंगे या फिर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो देखेंगे या फिर आ, उनका रिटेल बैंकिंग का ओरिएंटेशन देखोगे तो ये काफी अच्छे पोजीशन में नजर आते हैं। सो एचडीएफसी बैंक एक मार्केट लीडर है प्राइवेट सेक्टर में, and Kotak Mahindra Bank want to be a market leader और in top two, top three players, but not at any cost. So that's also very positive for shareholders. That's what I feel. Now, there are a lot of value unlocking opportunities also available with those, uh, with these two banks. अब HDFC bank की बात हम करते हैं तो HDB Financials जहां से बिजनेस सोर्स होता है वो भी जल्द ही लिस्ट हो सकता है, तो वहां पे भी एक अच्छी खासी वैल्यू अनलॉकिंग हो सकती है। HDFC bank की और एक सब्सिडरी है HDFC Securities, हो सकता है आने वाले समय में वो पर्टिकुलर कंपनी भी लिस्ट हो सकती है। जिस तरीके से एक अवेयरनेस और ज्यादा बढ़ रहा है रिगार्डिंग कैपिटल मार्केट्स और people want to come and invest, so definitely I think, uh, looking at, uh, the size of the bank, the, uh, retail franchise they have, so they can take an advantage of this particular situation also. Plus हम SBI cards के बारे में बात करते हैं, which is number 2 player in India, which is listed, but number 1 player कौन है? नंबर 1 प्लेयर है HDFC Cards. तो ये भी कंपनी हो सकता है आने वाले समय में एक सब्सिडरी अलग कर, करके they can list. सो होगा नहीं होगा we don't know, but that is also an value unlocking opportunity available for HDFC Bank. Now, if we look at Kotak Mahindra Bank, so Kotak Mahindra Bank में कोटक AMC अभी तक लिस्ट नहीं हुई है, कोटक लाइफ इंश्योरेंस अभी तक लिस्ट नहीं हुआ है, कोटक जनरल इंश्योरेंस अभी तक लिस्ट नहीं हुआ है, कोटक सिक्योरिटीज अभी तक लिस्ट नहीं हुआ है, कोटक प्राइम अभी तक लिस्ट नहीं हुआ है। एक भी कंपनी हमारे उदय भाई ने अभी तक लिस्ट नहीं किए, सब्सिडरी लिस्ट नहीं किए, तो मुझे ऐसा लगता है वो भी एक वैल्यू अनलॉकिंग की अपॉर्चुनिटी कोटक महिंद्रा बैंक के लिए अवेलेबल हो सकती है। एंड that's why ये जो कंपनी है, कंसोलिडेटेड बिजनेस अगर आप देखोगे तो काफी बड़ा बिजनेस है कोटक महिंद्रा बैंक का, एंड that's इस, इसी की वजह से uh, जो वैल्यूएशन है वो लिटिल प्रीमियम वैल्यूएशन है compare to other bank. So we need to understand. Now जैसे मैंने अंत में बोला था कि आप लोगों के साथ एक value, valuation point of view से एक चीजें मैं कुछ शेयर करूंगा। तो पहले हमारी ये वेबसाइट है investyadnya डॉट इन, यहाँ पे जाके आप अगर HDFC bank ऐसा टाइप करते हो तो वो पेज ओपन हो जाएगा। तो वहां पे इसमें मतलब ये रेटिंग्स वगैरह है जो हम देते हैं, जो हमारे Stock-O-Meter Plus के सब्सक्राइबर्स है। तो हम वैल्यूएशन पे पहले बात करते हैं, मतलब उसी में I think I am more interested, and then थोड़ा सा कंसिस्टेंट कंपाउंडर ये क्यों है ये स्टॉक, इसके बारे में भी बात करेंगे। सो, अगर आप median P and current P ratio देखोगे इस बैंक का, सो मीडियन पी जो है एक साल का वो 25.52 है and current P ratio is around 26.07। अगर मैं तीन साल का मीडियन पी की बात करता हूं, so currently the stock is trading below 3 years median P ratio which is at 26.84, currently it is at 26.07। पांच साल का भी मीडियन पी रेशियो अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे भी uh, अगर हम देखते हैं 27.46 ये मीडियन पी है पांच साल का, and currently this stock is trading at 26.07। और अगर 10 साल का भी वैल्यूएशन में देखता हूं तो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट उसी वैल्यूएशन पे, मीडियन, मीडियन पी के वैल्यूएशन पे ये पर्टिकुलर कंपनी अभी ट्रेड होती हुई नजर आ रही है।
So valuation point of view से अगर हम देखेंगे, भले ही ये जो कंपनी है आ, वो थोड़ा सा प्रीमियम वैल्यूएशन पे ट्रेड करती है, but historically also this particular company has performed like this. In these difficult situations, ultimately, uh, banking is going to face a lot of difficulties, but I still feel कि इनमें these two banks will perform much better compared to other banks. तो ये भी हमने यहाँ पे याद रखना चाहिए। तो HDFC bank के रिलेटेड ये रेशियो था। अब ये जो, अ, आप, अ, जब हम कंपाउंडिंग की बात करते हैं, so what is the best thing we can look at the profitability. आप अगर 10 साल का सीएजीआर प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो 19.76, 5 साल का 19.98%, 3 साल का 19.6181%, एक साल का थोड़ा सा कम हुआ है 16.8%, but last year was a difficult year for everybody. और बैंकिंग में तो स्पेशली हमने जब मोरेटोरियम चीजें देखी, बहुत सारे डिफॉल्ट्स देखे, क्रेडिट कॉस्ट ऊपर, थोड़ी सी होती हुई नजर आई थी हमें, though not for these banks but overall I think situation was bad वहां पे। तो मुझे लगता है कि in these difficult situations also अगर 16.8% का ग्रोथ देता है, so consistency in earnings and consistency in returns कितनी अच्छी है ये हमें यहाँ पे समझ में आ जाएगा। So that's a big positive for the bank. अगर हम कोटक बैंक के बारे में बात करते हैं यहाँ पे, सो कोटक के भी अगर हम यहाँ, आ, ये पी रेशो के चार्ट्स अगर हम देखते हैं तो ये पेज है कोटक महिंद्रा बैंक का हमारी वेबसाइट पे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 1 ईयर का आ, जो मीडियन पी है वो है 35.66 and current P is around 33.85। तो definitely compare to their 1 year median P stock काफी उससे नीचे नजर आ रहा है। अगर 3 साल का मीडियन पी देखते हैं तो वो है 36.3, करंट is 33.84। Even 5 साल का भी मीडियन पी हम देखते हैं तो यहाँ पे भी 35.59 का मीडियन पी है और करंटली it is at 33.84। और अगर 10 साल का भी मीडियन पी हम देखते हैं सो it is at 34.23, वहां पे भी ये पर्टिकुलर स्टॉक उस मीडियन पी के रेशियो से नीचे नजर आ रहा है। तो ये सारी चीजें अगर हम देखते हैं तो डेफिनेटली ये दोनों स्टॉक्स कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स है। अगर इसकी भी प्रॉफिटेबिलिटी में देखता हूँ 18%, 23%, 20% and 16% for last 10 year, 5 year, 3 year and 1 year. I think, uh, it's a phenomenal growth record, and this is consistency, and this particular company is consistently compounding its shareholders money. That's what I feel. So ये सारी चीजें अगर हम देखते हैं तो डेफिनेटली ये दोनों जो स्टॉक्स है ऐसे डिफिकल्ट टाइम में भी कंसिस्टेंटली परफॉर्म करते हुए नजर आते हैं। रिसेंटली we have seen कि कैसे कॉर्पोरेट बैंक्स, uh, मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से थोड़ा सा अपना शेयर बढ़ा सकते हैं, but I would like to still stick with the consistent players rather than the cyclical players. Yes, why I'm saying, uh, some of the bank as cyclical players? Because they keep on changing their stand. So कभी वो कॉर्पोरेट बैंक्स बनने की कोशिश करते हैं, कभी रिटेल बैंक बनने की कोशिश करते हैं, बट कंसिस्टेंटली अगर कोई बैंक, uh, रिटेल ओरिएंटेड बिजनेस पे ही फोकस कर रही है तो वो मुझे यहाँ पे HDFC bank and Kotak Mahindra bank नजर आते हैं। सो ये एक, uh, छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए था।
मैं आशा करता हूं कि आप जरूर हमारी वेबसाइट investyadnya.in को विजिट करेंगे और वहां जाके हमारे रिसर्च प्रोडक्ट्स को सब्सक्राइब करोगे। थैंक यू. ये promo code activate last day है आज एंड 40% का फ्लैट डिस्काउंट आपको वहां पे मिलेगा। मैं आशा करूंगा आप जरूर investyadnya.in को विजिट करेंगे। तो ऐसे वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।